यानता पन ठेट जाना रोत वर्ध्या मधे पंतप्रधान नरेंद्र मोधी बोलता है यही हम सबने विश्व कर्मा पूजा का उत्सव मनाया है और आज वर्धा की पवित्र धर्ती पर हम पी-एम विश्व कर्मा योजना की सभलता का उत्सव मना रहे हैं आज ये दिन इसलिए भी खास है क्योंकि नाइन्टीन थर्टी टू में आज ही के दिन महत्मा गांदी जी ने अस्पुरुष्चता के खिलाब अभियान शुरू किया था ऐसे में विश्व कर्मा योजना के एक साल पुर्ण होने का ये उत्सव पिनोबाजी की ये साधना स्थली महत्मा गांदी जी की कर्मभुमी वर्धा की ये धर्ती ये उपलब्दी और प्रेना का ऐसा संगम है जो विख्षीद भारत के हमारे संकल्पों को नई उर्जा देगा विश्व कर्मा योजना के जरिये हमने प्रम से सम्रुद्धी इसका काउसल से बहतर कल का जो संकल्प लिया है वर्धा में पापु की प्रेनाएं अमारे उन संकल्पों को सिद्धी तक ले जाने का माध्यम बनेगी मैं इस योजना से जुड़े सभी लोगों तेज भर के सभी लाभारतियों को इस आउसर पर बधाई देता हूँ साथियों आज अमरावती में पीएम मित्र पार्थ की आधार सिला भी रखी गई है आज का भारत अपनी टेक्स्टाइल इंडस्टी को वैस्वीक बाजार में तौप पर ले जाने के लिए काम कर रहा है देश का लक्ष है भारत की टेक्स्टाइल सेक्टर के अजारों वर्थ पुराने गव्रव को उनर स्थापित करना अमरावती का पी एम मित्र पार्क इसी दिशा में एक और बड़ा कदम है मैं इस उपलब्दी के लिए भी आप सभी को बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूँ साथियों हमने विश्व कर्मा योजना की पहली बर्सगाड के लिए महराश्त्र को चुना हमने वर्धा की इस पवित्र धर्ती को चुना क्योंकि विश्व कर्मा योजना केवल सरकारी प्रोग्रेम भर नहीं है कि योजना भारत के हजारों वर्ष पुराने कौशल को विख्षीद भारत के लिए इस्तमाल करने का एक रोड मैप है आप याद करिए हमें इतिहास में भारत की समुरुद्धी के कितने ही गवरवसाली अध्याए देखने को मिलते है इस समुरुद्धी का बड़ा आधार क्या था उसका आधार था हमारा पारंपारिक कौशल उस समय का हमारा शिल्प अमारी इंजिनेरिंग अमारा विज्ञान इस दुनिया में के सबसे बड़े वस्त्र निर्माता थे हमारा धातु विज्ञान हमारी मेटलर जी भी पिश्व में बेजोड थी उस समय के बने मिट्टी के बरतनों से लेकर भवनों की डिजाइन का कोई मुकाबला नहीं था इस ज्ञान विज्ञान को कौन घर घर पहुचाता था तुतार लोहार तोनार कुमार मुर्तिकार चर्मकार बढ़ई मिस्त्री ऐसे अनेक पैशे ये भारत की सम्रुद्धी की बुनियाद हुआ करते थे इसलिए गुलामी के समय में अंग्रेजों ने इस स्वदेशी हुनर को समाप्त करने के लिए भी अनेकों साजी से की इसलिए ही परधा की इस धरती से गांधी जी ने रामिन उद्ध्योग को बढ़ावा दिया था लेकिन साथियों ये देश का दुरभाग्य रहा कि आजहती के बाद की सरकारों ने इस हुनर को वो सम्मान नहीं दिया जो दिया जाना चाहिए था उन सरकारों ने विश्व कर्मा समाज की लगातार उपेशा की जैसे जैसे हम शिल्प और कौशल का सम्मान करना भूलते गए भारत प्रगती और आधुनिक्ता की दोड में भी पिछड़ता चला गया साथियों अब आज़ादी के सत्तर साल बार हमारी सरकार ने इस परंपरागत कौशल को नई उर्जा देने का संकल्प लिया इस संकल्प को पुरा करने के लिए हमने पी-एम विश्व कर्मा जैसी योजना शुरू की विश्व कर्मा योजना की मुल्भावना है सम्मान, सामर्थ और सम्रुद्धी यानि पारंपरिक हुन्र का सम्मान, कारी गरों का ससक्ति कराण और विश्व कर्मा बंधों के जीवन में सम्रुद्धी ये हमारा लक्ष है और साथियों विश्व कर्मा योजना की एक और विशेस्ता है जिस केल पर, जिस बड़े पैमाने पर इस योजना के लिए अलग-अलग विभाग एक जुढ हुए है ये भी अबुद्पुर्व है देश के साथ सो से ज़्यादा जिले देश की ढ़ाई लाग से ज़्यादा ग्राम पंचायत देश के पाँच हजार सेयरी स्थानिय निकाए ये सब मिलकर इस अभियान को गती दे रहे हैं इस एक वर्ष में ही अठारा अलग-अलग पैसों के पीस लाग से ज़्यादा लोगों को इस से जोड़ा गया सिर्फ साल भर में ही आठ लाग से ज़्यादा सिल्फकारों और कारीगरों को स्कील ट्रेनिंग, स्कील अप्ग्रेडेशन मिल चुकी है अकेले महराष्ट में ही साथ हजार से ज़्यादा लोगों को ट्रेनिंग मिली है इसमें कारीगरों को, मोडन मशिनरी और डिजिटल पूर्स जैसी नई टेकनलोजी भी सिखाई जा रही अब तक साड़े छे लाग से जादा विश्व कर्मा बंधों को आदूनिक उपकरण भी उपलब्द कराए गए हैं इससे उनके उत्पादों की क्वालिटी बहतर हुई है, उनकी उत्पादकता बड़ी है इतना ही नहीं, हर लाभारती को पंदरा हजार रुपिय का इबावचर दिया जा रहा है अपने वैवसाय को आगे भनाने के लिए पीना गारंटी के तीन लाख रुपिय तक लोन भी मिल रहा है मुझे खुशी है कि एक साल के भीतर भीतर विश्व कर्मा भाई बहनों को चौदा सो करोड रुपिय का लोन दिया गया है यानि विश्व कर्मा योजना हर पहलू का ध्यान रख रही है तभी तो ये इतनी सफल है तभी तो ये लोगप्रिय हो रही है और अभी मैं मारे जितना माजी जी प्रदर्शनी का वरण कर रहे थे मैं प्रदर्शनी देखने गया था मैं देख रहा था कितना अधुद काम परंपरा ग्रूप से हमारे हाँ लोग करते हैं और जब उनको नए आदुनिक टेक्नोलोजी टूल मिलते हैं उनको अपना कारोवार भणाने के लिए सीड मनी मिलता है तो कितना बड़ा कमाल करते हैं वो अभी मैं देख के आया है और यहां जो भी आप आए हैं न मेरा आपसे भी आगरह है आप ये प्रदर्शनी जुरूर देखे आपको इतना गर्व होगा कि कितनी बड़ी क्रांती आई है साथियों हमारे पारम पारिक कौशल में सबसे ज़्यादा भागिदारी SC, ST और OBC समाज के लोगों की रही है अगर पिछली सरकारों ने विश्व कर्मा बंधों की चिंता की होती तो इस समाज की कितनी बड़ी सेवा होती लेकिन कॉंग्रेस और उसके दोस्तों ने SC, ST, OBC को जान भुज़ करके आगे नहीं बढ़ने दिया हमने सरकारी सिस्टिम से कॉंग्रेस की इस दलीप पिछडा विरोती सोच को खत्म किया है पिछले एक साल के आखड़े बताते हैं कि आज विश्वकर्मा योजना का सबसे ज़्यादा लाब SC, ST और OBC समाज उठा रहा है मैं चाहता हूँ विश्वकर्मा समाज इन पारंपरी कारियों में लगे लोग केवल कारीगर बनकर न रह जाए बलकि मैं चाहता हूँ विश्वकर्मा भाई बहनेों के काम को MSME का दर्जा दिया है वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट और एकता मौल जैसे प्रयासों के जरिये पारंपरी उत्पादों को की मार्केटिंग की जा रही है हमारा लक्ष है कि ये लोग अपने बिजनस को आगे बढ़ाएं ये लोग बड़ी बड़ी कंपनियों की सप्लाइच चेन का हिस्सा बने इसलिए O.N.D.C. और जैम G.E.M. जैसे माध्यमों से शल्पकारों, कारीगरों और छोटे कारोबारियों को अपना बिजनस बढ़ाने में मदद का रास्ता बन रहा है ये शुरुवात बता रही है जो वर्ग आर्थिक प्रगती में पीछे छुट रहा था वो विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे बवस्ता में एहम रोल निभाएगा तरकार का जो स्कील इंडिया मिशन है वो भी इसे ससक्त कर रहा है कौशल विकास अभियान के तहट भी देश के करोलों नौजवानों की आज की जरुतों के हिसाब से स्कील ट्रेनी हुई है स्कील इंडिया जैसे अभियानों ने भारत की स्कील को पूरी दुनिया में पहचान दिलानी चुरू कर दी थी और हमारे स्कील मंत्राले हमारी सरकार बनने के बाद हमने अलग स्कील मंत्राले बनाया और हमारे जैन चोधरी जी आज इस कील मंत्राले का कारोबार देखते हैं उनके नेत्रुतों में इसी साल फ्रांस में वर्ल्स कील्स पर बहुत बड़ा आयोजन हुआ हम ऑलिम्पिक की जो चर्चा बहुत करते हैं लेकर उस फ्रांस में अभी एक बहुत बड़ा आयोजन हुआ इसमें कील को लेकर के हमारे छोटे छोटे काम करने वाले कारीगर और उन लोगों को बेजा गया था और इसमें भारत ने बहुत सारे अवर्ड अपने नाम किये हैं यह हम सब के लिए गर्व का विशे हैं ताथियों महाराश्ट में जो अपार आउद्योकिक सम्भावना हैं उन में टेक्स्ट्राइल इंडस्ट्री भी एक है पिधर्व का ये इलाका ये हाई क्वालिटी कपास के उत्पादन का इतना बड़ा केंडर रहा है लेकिन दसकों तक कॉंग्रेस और बाद में महा अगाड़ी सरकार ने क्या किया उन्होंने कपास को महाराश्ट के किसानों की ताकत बनाने की जगह उन किसानों को बदहाली में दकेल दिया ये लोग केवल किसानों के नाम पर राजनीती और ब्रस्टा चार करते रहे समस्या का समाधान देने के लिए काम तब तेजी से आगे बढ़ा जब दोहजार चौदा में देवेंद्रेगा फड़न भिजजी की सरकार बने थी तब अमरावति के नांदगाव खंडेश्वर में टेक्स्टाइल पार का निर्माण हुआ था आप याद करिए तब उस जगह के क्या हाल थे कोई उद्योग वहाँ आने को तयार नहीं होता था लेकिन अब बही इलाका महराश्ट्र के लिए बड़ा आउद्योगी केद्र बनता जा रहा है साथियों आज पी-एम मित्र पार्क पर जिस तेजी से काम हो रहा है उससे डबल इंजिन सरकार की इच्छा शक्ती का पता चलता है हम देश भर में ऐसे ही सेवन साथ पी-एम मित्र पार्क ठापित कर रहे हैं हमारा वीजन है फार्म तू फाइबर, फाइबर तू फैबरिक, फैबरिक तू फैशन, फैशन तू फोरेंट यानि विजर्व के कपास से यही आई क्वालिटी फैबरिक बनेगा और यही पर फैबरिक से फैशन के मुताबिक कपड़े त्यार किये जाएंगे यह फैशन विदेशों तक एक्सपोर्ट होगा इसे किसानों को खेती में होने वाना नुक्षान पंध होगा उन्हें उनकी फ़सल की अच्छी किमत मिलेगी उसमें वैल्य एडिशन होगा अकेले पी-एम मित्र पार्ट से ही यहाँ आठ से दस हजार करोड रुपिये के निवेश की संभावना है इससे विदर्भ और महाराश्तमे युवाओं के लिए रोजगार के एक लाग से जादा नए अवसर बनेंगे यहां दूसरे उद्योगों को भी बढ़ हवा मिलेगा नई सप्लाइच चेंज बनेगी देश्टा निर्याद बढ़ेगा आमदनी बढ़ेगी और भाई और बहनों इस अवद्योगी प्रगति के लिए जो आधूनिक इंफ्रासक्टर और कनेक्टिविटी चाहिए महाराश्त्र उसके लिए भी तैयार हो रहा है नए हाई वेच, एस्प्रेस वेच, सम्रुद्धी महामार्ग, वोटर और एर कनेक्टिविटी का विस्तार महाराश्त्र नई आउद्योगी क्रांति के लिए कमर कस चुका है साथियों, मैं मानता हूँ, महाराश्त्र की पहु आयामी प्रगति का अगर कोई पहला नायक है तो वो है यहां का किसान जब महाराश्त्र का विदर्व का किसान खुशाल होगा तबी देज भी खुशाल होगा इसलिए हमारी डबन इंजिन सरकार मिलकर किसानों की समरुद्धि के लिए काम कर रही है आप देखिए पी-एम किसान सम्मान निति के रूप में केंद्र सरकार 6,000 रुपिय किसानों के लिए बेजती है महराज़्धि के किसानों को अब पारा हजार रुपिय सालाना मिल रहा है फसलों के दुक्सान की कीमत किसान को न चुकानी पड़े इसके लिए हमने एक रुपिय में फसल भीमा देना शुरू किया है महराज़्धि की एकनाच सिंदेजी की सरकार ने किसानों का बिजली बिल भी जीरो कर दिया है इस छेत्र में सिंद्चाई की समस्या के समाधान के लिए हमारी सरकार के समय से ही कई प्रयास शुरू हुए थे लेकिन बीच में ऐसी सरकार आ गई जितने सारे कामों पर ब्रेक लगा दिया इस सरकार ने फिर से सिंद्चाई से जुड़े प्रोजेस को गती दी है इस छेत्र में करीब पच्यासी हजार करोड उप्य की लागत से पैन गंगा नल गंगा नदियों को जोडने की परियोजना को हाली में मंजूरी दी गई है इससे नाथपूर परदा, अमरावती, यवत्मार, अकोला, उल्डाना इंच जिलों में दस लाग एकड जमिन पर सीचाई की सुविदा मिलेगी साथियों, हमारे महराष्ट्र के किसानों की जो मांगे थी उन्हें भी हमारी सरकार पूरा कर रही है प्याज पर एक्सपोर्ट टेक्स 40 प्रतिशत से घटा कर 20 प्रतिशत कर दिया गया है खाज दे तेलों का जो आयात होता है उस पर हमने 20 प्रतिशत टेक्स लगा दिया है रिफाइंड स्वयाबीन तूरिय मुखी और पाम ओयल पर कस्टम डुटी को साड़े बारा प्रतिशत से बढ़ा कर साड़े बतिस प्रतिशत कर दिया है इसका बहुत भाइदा हमारे स्वयाबीन उगाने वाले किसानों को होगा जल्द ही इन सब प्रयासों के प्रणाम भी हमें देखने को मिलेंगे लेकिन इसके लिए हमें एक सावधानी भी बरतनी होगी जिस कॉंग्रेस पार्टी और उसके दोस्तों ने किसानों को इस हालत में पहुँचाया परबाद किया हमें उन्हें फिर मोका नहीं देना है क्योंकि कॉंग्रेस का एक ही मतलब है जूत तोखा और बेहिमानी इन्होंने तेलंगना में चुनाओ के समय किसानों से लोन माफी जैसे बड़े बड़े वादे की है लेकिन जब इनकी सरकार बड़ी तो किसान लोन माफी के लिए भटक रहे है कोई उनकी सुनने वाला नहीं है मारास्त में हमें इनकी दोखे बाजी से बच कर रहना है साथियों आज जो कॉंग्रेस हम देख रहे हैं ये वो कॉंग्रेस नहीं है जिससे कभी मातमा गांदी जी जैसे महाप्रूश चुड़े थे आज की कॉंग्रेस में देज भक्ति की आत्मा दम तोड़ चुकी है आज की कॉंग्रेस में नफ्रत का भूत दाकिल हो गया है आप देखिए आज कॉंग्रेस के लोकों की भाषा उनकी बोली पिदेशी धर्ति पर जाकर उनके देश विरोधी एजेंडे समाज को तोड़ना देश को तोड़ने की बात करना भारतिय संस्कृति और आस्ता का अपमान करना ये वो कॉंग्रेस है जिसे टुकडे टुकडे गैंग और अर्मन नक्सल के लोग चला रहे हैं आज देश की सबसे ब्याइबान और सबसे ब्रस्त कोई पार्टी है तो वो पार्टी कॉंग्रेस पार्टी है देश का सबसे ब्रस्त परिवार कोई है तो वो कॉंग्रेस का साही परिवार है साथियों जिस पार्टी में हमारी आस्था और संस्कृति का जरासा भी सम्मान होगा वो पार्टी कभी गणपती पूजा का विरोध नहीं कर सकती लेकिन आज की कॉंग्रेस को गणपती पूजा से भी नफ्रत है महरास्त की धर्थी गवाह है आजादी की लड़ाई में लोकमाने तिलकर के नेचरतों में गणपती उच्छो बारत की एकता का उच्छो बन गया था गणेश उच्छो में हर थमाज और बर्क के लोग एक साथ जुड़ते थे इसलिए कॉंग्लेस पार्टी को गणपती पूजा से भी चीड है मैं गणेश पुजन कारकेम में चला गया तो कॉंग्लेस का तुष्टी करण का भुज जाग उठा कॉंग्लेस गणपती पूजा का विरोध करने लगी तुष्टी करन के लिए कॉंग्लेस कुछ भी कर रही है आपने देखा है करना टका में तो कॉंग्लेस सरकार ने गणपती बपा को ही सलाखों के पीछे डाल दिया गणपती की जिस मुर्ती की लोग पूजा कर रहे थे उसे पुलिस वेन में कैद करवा दिया महराश्ट्र गणपती ची आराधना करीद होता आणि करना टकात गणपती ची मुर्ती पूलिस वेन मद्दे होती आदर गणपती के इस अपमान को देख आक्रोशित है मैं हरान हो इस पर कॉंग्रेस के सयोकों के मुँपर भी ताला लग गया है उन पर भी कॉंग्रेस की संगत का ऐसा रंग चड़ा है कि गणपती के अपमान का भी विरोद करने की उनमें हिम्मत नहीं बची है एक जुठ होकर कॉंग्रेस के इन पापों का जबाब देना है हमें परंपरा और प्रगति के साथ खड़ा होना है हमें सम्मान और विकास के एजेंडे के साथ खड़ा होना है हम साथ मिलकर महराष्ट की अस्विता को बचाएंगे हम सब साथ मिलकर महराष्ट का गवरों और बढ़ाएंगे हम महराष्ट के सपनों को पूरा करेंगे इसी भाव के साथ इतनी बड़ी तादाद में आकर के इस महत्पूर्ण योजनाओं को आपने जो उसकी ताकत को सम्झा है इन योजनाओं का विदर्व के जीवन पर हिंदुस्तान के सामान निव्यक्ति के जीवन पर कैसा प्रभाव होना है ये आपकी विदर्व सभा के कारण मैं इसे महसूस कर रहा हूँ मैं एक बार फिर सभी विश्व कर्मा साथ्यों को पिदर्व के और महराज्ट के सभी मेरे भाई बेहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे साथ बोली है भारत माता की दोनों हाथ उपर करके पूरी ताकत से भारत माता की कर दो कर दो कर दो कर दो अबीपी माजा उगटा डोले बगा नीट